किमत मिलता है कि पेस्ते हैं तो यह होता है खड़्चा पान इक्वेट वार तीटी बन रहा था ही हम आते हैं जात पान स्वाव कमाई तो खर के बाहर भी कूरा कचरा यहां देखा जाते ते पहले स्कूल में जो मैडम सब रहती है न मौनिंग में सरकारी में कभी नहीं पढ़ाती है कोई बच्चे को सब बच्चे अपना फिरी से खिलता नमस्कार मेरा नाम निशा है आप डिटी डबलू ट्वणी फोर न्यूज देख रहे हैं हम मौजूद है पटना जंक्शन के पास और यहां से गुजरते वाक्त जब हमें यह नजारा दिखा तो हम खुद को रोक नहीं पाए एक बार मैं चाहूंगी राधा से कि वो दिखाए कि यह कच्ड़ा जो है यहां पे वो इतने भंडार जैसा यहां से वहां तक यह जो कच्ड़ा है और यहां पे कितने सारे लोग जो है वो इसको चुन रहे हैं इसको बेच करके वो कुछ पैसे कमाते और उसे उनका जीवन चलता है कि अभी हम यहां पर जो भाईया है गाड है वो काम करते हैं करीब शे मैने से उनसे बात कर वा उनसे बात करते हैं और सुनवाते हैं आपको कि आखिर जो यह कब से कच्णा जो है वाँ प्छेक का जाता है और कितने लोग लगबग मेरा नाम सुरच कुमर है में मेठापुर के राने वाला हूं उसलंधी रहने वाले और कींद दो बजी तक व करंग से कि articulated दो बजे तक चुनते हैं यहाँ गारी गिनना बर जाना तरकीह यह लोग चले जाते हैं ऑच्छा उच्छा बिलेदीया जाता है gmail होसे पटना को अभी गंद्ध शहर बिमार कर रहा है यह नहीं पहले यह चलता था और आज वी ऐसा है कि यह एक जगा कठा करके गारी में गिराया जा रहा है और ऐसे तो घर के बार पहले पहले क्च्रा ने गिर रहा था तो इससे पहले क्या था इसके बालु में हमाँ मालुम नहीं बखरी बजार तो बहुत दीन से था वह पहले को पचीश साल तीस सल सब्सक्राइब करते हैं आप कितने टाइम से काम करते हैं वह वह साल भर हो गया आपका भी एक साल हो गया अच्छा एक साल में जो लोग यह लोग पूडा चुनते हैं यहां पे लोगा रेगुलर रोज का है यह आते हैं हैं और यहां से खुडा चुन के ले जाते हैं और फिर यह जो खुडा यह जो यहां से चुन के ले जाते हैं कितना कीमत मिलता होगा इन लोग कुछ पता है यह सब जाने गया कि कितना मिलता है ना मिलता है लोग उन लोग से पूछ लेंगे अच्छा ठीक है सरकार कभी इसक स्मेल आता एक किलोमेटर तक इसके लिए प्रशाशन कुछ क्यों नहीं कर रहा है प्रसातन क्या करेगा नगर निगम का जैसे जमीन है नगर निगम गिरा रहा है इसका पूरा एक्जांपल जो है आप इस वीडियो के जरीए देख सकते हैं आपको दिखा दिया गया है इस वी 120-130 गाड़िया रोज आकर के कच्रा गिराती है और लगबग इन जैसे कितने ही लोग है लगबग कितना लोग आता है कच्रा चुन्ने तेड़ सो अमदी दूसो वितना सकता है कि दूसो आदमी लगबग रहाए सो तीन सो लोग यहां पर कुड़ा चुन्ने डेली आते हैं 130 गाड़ी जो है वो यहां पर डेली कुड़ा जो है वो गिराती है और आप यह देख सकते हैं यह पूरा जो एरिया है वो कुड़ा से भरा हुआ है गंदगी इतनी है और यह छ कि दूनरे कांचिरा घरीटा पर अगर जूत लगए तो पढ़ायी मुफ्तारखेंगा ना जी दस वी दर शर्कार जो स्कूल रखा है ना फिडिक ले स्कूल में जो मेडम सब रहती है न मौरिंग में सरकारी में कभी नहीं पढ़ाती है कोई बच्चे को सब बच्चा अपन कि कितना साल से से कर रहार माइना क्या है कि थी जुप वह दो तो तीन माहिना सी देखर हमतो कीनिंव से फुरा गए है चुन रहा हु बागिवी अखार भॉसा देता है का रखना देता है कि जुटा कर देता है आप पर से बंद है तो तुम महिना के पैसा दिया एक कितना साल से कच्रा चुन रही हैं यह वाला तो एक साल दो साल पुराना है ना इससे पहले कहां से चुन रही थी क्या कीमत मिलता ही कुड़ा का आप लोगों को कीमत मिलता है कि बेस्ते हैं तो ही होता है खर्चा पानी पेट दिन भर में कितना कमा लेती हैं कमाते हैं 1500 रुपया कितना परिवार हैं पांच को परिवार के बच्चा है चार लड़की एक लड़का अपती पत्मी तो मतलब छे लोग परिवार में आरा पकेले 400 कमाती है सब कमाता है अच्छा लोग को जो सरकार जो है वह मुफ्त में सरकारी स्कूल पढ़ाता है दस वी तक ज्यादे तर बच्चे स्कूल नहीं जाते कारण का है अभी तो बंद है तो मालीजे की जो अन्लाइन का सुविधा मिल रहा है बच्चा लोग का भविश्य क्या है कई से बढ़ाईएगा वही तो बोल रहे हैं कैसे बढ़ाईएगा पूड़ा में तो जिंदगी नहीं चलेगा इसलिए मापसे पूछ रहे हैं कई से बढ़ाईएगा इसका भविश्य कूल तर बांद चलते लिए आते मैडम आपके बच्चे चारों पढ़ते हैं सब बाहिए मूं पाश पढ़ता है हां और बागी सब कौन-कून क्लास में मैं नों कुरा कोडा चुनती हो जब पढ़ती हो तो आपको दो घुड़ा कमा चुन-चुन कि कमाती हो कितना चला चुनती हो सकूल नहीं जाता है दस बतक कशा तो तू क्यों नहीं जाता है स्कूल इधरा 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 आजा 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 एक मेना से पैसा कमाते हो कितना कमा ले तो एक दिन में आरे भाई अच्छा तो अभी हम यहां मौझूद है कुछ बच्चों के साथ कुछ गार्जियन थे वो यहीं कह रहे थे कि भेशते तो है पढ़ाने के लिए कुरोना काल में अभी स्कूल बंध है इसलिए यह बच्चे स्कूल नहीं जा पारे सरकार इनको 500 रुपय जती हां अंगन बाड हर दिन का 300-400 रुपया कमाते हैं और अपने परिवार में 6-7 लोग का भरन पोशन करते हैं यह दिखाना इसलिए भी जरूरी था कि यह वही स्मार्ट सिटी पटना है जो गंदगी के मामले में नंबर वन पर आया है यह दिखाना इसलिए जरूरी था कि कुछ ऐसे भी बच् देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लिजे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सबस्क्राइब कर लिजे और अगर अब तक आपने बेल आइकन को नहीं दबाया है तो दबा लिजे ताकि हमारा वीडियो का नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके